Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे SCO Summit को लेके। कल ही मैंने एक वीडियो बना था जिसमें मैंने SCO Summit को लेके बात किया था। अगर आप चाहे तो वो वीडियो आप चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए प्रेजेंटली बात करते हैं कि एग्जैक्टली ये जो दो दिन का SCO Summit हुआ पाकिस्तान में, इसमें क्या क्या हुआ या फिर कैसे India को हर कोई दुनिया दूसरा जो कंट्री है वो ले रहा है या फिर जो भी हुआ है वो एनालिसिस करने का कोशिश करते हैं। तो जैसे हम लोग को पता है कि नौ साल बाद India के कोई एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर पाकिस्तान में गए और पाकिस्तान के SCO Summit जो ऑर्गेनाइज किया था पाकिस्तान, उसमें पार्टिसिपेट किया। तो ये अगर देखा जाए दुनिया के हिस्ट्री में one of the major part है और इसके वजह से दुनिया के डिफरेंट जो कंट्रीज़ है वो आंखें गिराए बैठा था कि भाई एग्जैक्टली SCO Summit में क्या हो रहा है, jaishankar साहब वहाँ जाके क्या बोल रहा है, jaishankar साहब का जो एटीट्यूड है भाई नेशन फर्स्ट, क्या हम लोग को वही सेम एटीट्यूड आगे जाके देखने को मिलेगा या नहीं, पाकिस्तान कैसे रिएक्ट करेगा, दूसरा जो कंट्रीज़ है उन लोगों का क्या आगे स्टैंड रहेगा। तो बहुत सारा क्वेश्चन है इसको लेके। तो अगर हम लोग अभी जो देखें दुनिया में जितना सारा भी कंट्रीज़ है जो SCO Summit में पार्टिसिपेट किया था, हम लोग को एक चीज़ देखने को तो मिल गया कि भाई हर कंट्री का जो मीडिया है वो SCO Summit को अलग तरीका से या फिर अपने तरीका से रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर आप मीडिया का मान के चले तो मीडिया जो है jaishankar साहब का जो पाकिस्तान विजिट को डिफरेंट टाइप से ले रहा है। ये सब सुन के आप बोल ही सकते हैं कि भाई ऐसे क्या हो गया, हम लोग को तो पता ही है भाई मीडिया जो है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करता है, मगर मेन जो बात है ये सबको पता है एग्जैक्टली SCO Summit में पाकिस्तान में इस बार क्या हुआ। तो एक एक करके आपको बताते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ। पहला जो है कुछ मीडिया के तरफ से ऐसा हम लोगों को रिपोर्ट मिला जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान का जो SCO Summit है उसको लेके भारत जो है वो जल रहा है। नो डाउट ये जो हेडलाइन है ये सुनने में तो बहुत ही हंसी आता है। On the other side India जैसे कंट्री जिसका इकोनॉमिकल कंडीशन क्या है और पाकिस्तान जैसा कंट्री जिसका इकोनॉमिकल कंडीशन क्या है ये दुनिया में सबको पता है। अब India को जलने के लिए पाकिस्तान का SCO Summit ही मिला था और जिससे India आके जलेगा कि भाई पाकिस्तान ने SCO Summit होस्ट कर दिया एक बार और ये बहुत कुछ हो गया और बहुत आगे चला गया, कंट्री बहुत तरक्की कर लिया, कंट्री का इकोनॉमी जो है वो हम लोगों से अभी आगे चल जाएगा SCO Summit के बाद। क्या ऐसा हो सकता है? मगर देखे तो दुनिया के कुछ रिपोर्टर्स या फिर कुछ मीडिया हाउस ये भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि भाई India जो है पाकिस्तान के SCO Summit से जल रहा है। हो सकता है कि पाकिस्तान का SCO Summit एक बहुत ही बड़ा सक्सेसफुल है जिससे आगे जाके पाकिस्तान इतना तरक्की करे कि वर्ल्ड में वो इकोनॉमी में एक या दो पोजीशन में आ जाए या फिर ऐसा कुछ India को से आगे निकल जाए और इसके वजह से डर के India जल रहा है, ऐसा कुछ आगे हम लोगों को तो पता नहीं, मगर मीडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है वो आप लोग अपने तरफ से ये सब बोल रहे हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है jaishankar साहब का बायलैटरल विजिट।
जाने से पहले ही jaishankar साहब अपनी तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि भाई हम लोग जो है इसमें जा रहे हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान में जाके सिर्फ SCO Summit के लिए ही जा रहे हैं। SCO Summit में जाएंगे, हम लोग का जो स्टैंड है वो हम लोग रखेंगे, आगे दूसरा जो कंट्रीज है वो कौन क्या बोले वो सुनेंगे, फिर हम लोग पाकिस्तान से वापस आ जाएंगे। और हम लोग का जो बिजनेस है एग्जैक्टली हम लोग का जो नेशनल इंटरेस्ट में हम लोग जैसे काम कर रहे थे India के लिए, वही काम हम लोग करते जाएंगे। इसके अलावा कुछ भी इसमें आप लोग उम्मीद मत कीजिए। On the other side different type of media houses जो है वो लोगों का कहना है कि ये जो SCO Summit है, इस SCO Summit में एक बायलैटरल मीटिंग हुआ है India और पाकिस्तान के बीच में, जिसमें jaishankar साहब पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ के साथ मीट किए और उन लोगों में बहुत सारे इश्यूज को लेके बात हुआ है। आगे जाके जो पाकिस्तान और India का रिलेशन है, ये जो काल्पनिक मीटिंग है एज पर देम, ये मीटिंग आगे जाके असर करेगा। हो सकता है कि इन फ्यूचर India और पाकिस्तान एक साथ काम करे और पाकिस्तान और India का जो रिलेशन है वो चेंज हो जाएगा। तो ये था एक पॉइंट। इसके अलावा भी अगर आप देखें एक और पॉइंट है जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के शहबाज शरीफ के साथ jaishankar साहब का एक डिनर हुआ है और इस डिनर में उन लोगों ने अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ डिस्कशन किया है। अब अगर देखें तो ये बात सच है कि SCO के जितने भी मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग India, उनके जो टीम मेंबर्स थे उन लोगों के साथ पाकिस्तान के जो पीएम है शहबाज शरीफ, उन लोगों ने एक डिनर ऑर्गेनाइज किया था और इसमें सारे SCO के मेंबर्स जो है पार्टिसिपेट किए थे। और डिनर में आगे जाके जब खाना खाते हैं तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ डिस्कशन हो जाता है। मगर इसका मतलब यही नहीं है सिर्फ jaishankar साहब के साथ शहबाज शरीफ का कोई मीटिंग या फिर कोई डिनर ऑर्गेनाइज किया गया था पाकिस्तान के द्वारा jaishankar साहब के लिए। तो जो भी है कम्प्लीटली डिपेंड करता है डिफरेंट मीडिया हाउस का। हो सकता है कि डिफरेंट मीडिया हाउस ये दिखाना चाहता है कि भाई SCO जो है ये बहुत बड़ा सक्सेसफुल इवेंट है, आगे जाके यही SCO के वजह से India और पाकिस्तान का रिलेशन जो है ये चेंज हो जाएगा, नया इक्वेशन क्रिएट होगा। और जैसे हम लोग को पता है कि चाइना चाहता है कि SCO को एक एंटी वेस्ट कम्युनिटी में कन्वर्ट करना, इसमें हो सकता है कि वो लोग दिखाना चाह रहे हैं कि आगे जाके India भी ये एंटी वेस्ट कम्युनिटी में अपने आप को रजिस्टर कर लिया, जबकि India का स्टैंड कम्प्लीटली क्लियर है। India ऐसे कोई भी एंटी वेस्ट कम्युनिटी में India जाना नहीं चाहता है। चाइना का जो है एग्जैक्टली प्रेशर है कि भाई चाइना अपने तरफ से इसमें जाएगा, क्योंकि चाइना चाहता है कि भाई SCO को एक आगे जाके एंटी वेस्ट कम्युनिटी में कन्वर्ट करना, जो हमेशा एक साथ होके यूएस के और यूएस के जो चंटू बंटू से उन लोगों के अगेंस्ट में स्टैंड ले। मगर प्रेजेंटली अगर देखा जाए India का वेस्ट के साथ कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आज के डेट में अगर देखा जाए यूएस के साथ India का बहुत ही अच्छा रिलेशन है, जैसे मैंने कल भी आपको कहा। इसके अलावा इसराइल के साथ देखे, ईरान के साथ देखे, मगर कुछ कंट्रीज़ है अगर देखा जाए, जैसे कि अगर आप चाइना को ले लीजिए या फिर ईरान को ले लीजिए, ये सब कंट्रीज़ का एग्जैक्टली थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है यूएस के साथ। मगर इसके वजह से ये नहीं कि पूरा जो SCO है ये कम्प्लीटली एंटी वेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा और उसमें India भी पार्टिसिपेट करेगा।
टू बी वेरी ऑनेस्ट, इसके अलावा भी बहुत सारा अफवाह हम लोग को देखने को मिला। एक और इशू हम लोग को सुनने को मिला जिसमें हम लोग को पता चलता है कि ये जो SCO है इसमें कभी India बहुत ज़्यादा सीरियस है SCO को लेके और कभी India एकदम सीरियस ही नहीं है SCO को लेके। तो एग्जैक्टली क्या है, कुछ कुछ मीडिया हाउस का क्लेम है कि भाई SCO को लेके India काफ़ी सीरियस है और India अपने तरफ से स्टैंड लिया है, आगे जाके India और पाकिस्तान का जो रिलेशन है ये SCO के बाद सुधर जाएगा। कुछ कुछ मीडिया हाउस का कहना है कि भाई SCO को लेके India उतना कुछ ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, इसके वजह से ही पीएम मोदी जो है वो SCO में गए नहीं है, वो अपने jaishankar साहब को भेज दिए। और SCO है जैसे बहुत सारा और भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके तरह से SCO भी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, मगर प्रेजेंट डेट में India SCO को लेकर इतना सीरियस नहीं है। तो ये जो ये 180 डिग्री चेंज है, एग्जैक्टली SCO को लेकर India सीरियस है या फिर नहीं है, इसको अगर हम लोग एनालिसिस करने जाए तो हम लोगों को पता चलता है कि एग्जैक्टली India के क्या स्टैंड है। आज के डेट में अगर आप देखें तो SCO में जो कंट्रीज़ है उनमें से अगर आप पाकिस्तान को ले ले, ईरान को ले ले, चाइना को ले ले, इन लोगों का एग्जैक्टली जो स्टैंड है या फिर इन लोगों का जो सोच है SCO को लेके या फिर दुनिया का आगे इन लोगों को कैसे बढ़ना है, वो सोच जो है उसके साथ India का सोच कभी मैच नहीं होता। प्रेजेंटली अगर देखा जाए चाइना हमेशा एंटी यूएस जो मूड है उसमें रहता है। पाकिस्तान को अगर देखा जाए हमेशा पाकिस्तान को लोन चाहिए, जैसे भी हो जहाँ से भी हो पाकिस्तान को बस लोन ही चाहिए, क्योंकि उन लोगों को हमेशा अपना ईएमआई देने के लिए जो पैसे है वो भी बचता नहीं है। इसके अलावा भी अगर ईरान को देखें, ईरान छुपते छुपाते फिर रहे, कब जाके इसराइल उन लोगों के ऊपर अटैक कर दे, कब जाके उन लोगों को चाइना एक लेज़र गन दे दे जिससे वो इसराइल के जो वेपन्स है या फिर इसराइल के जो फाइटर जेट्स है उससे बच पाए। तो अगर देखा जाए प्रेजेंटली ये तीनों कंट्री के साथ India का जो सोच है ये मैच नहीं करता, क्लीन एंड क्लियर। India को ये सबसे कुछ नहीं ले देना, क्योंकि India का ना ईरान से प्रॉब्लम है, ना इसराइल से प्रॉब्लम है, ना यूएस से प्रॉब्लम है। आप बोल सकते हैं कि भैया वेस्ट में तो कनाडा भी है, कनाडा प्रेजेंटली जो कर रहा है ये एकदम बचपना ही है। ये ट्रूडो का अपना कंट्री में सिर्फ अपने आप को एक नेशनल हीरो के तरह फिर से रिप्रेजेंट करके आगे जाके वोट बैंक बढ़ाने का एक कोशिश है, जो ऑलरेडी थोड़ा बहुत तो बाहर आ ही गया है, क्योंकि पन्नू ने अपने तरफ से बोल ही दिया है कि भाई हम लोग तो 2-3 साल से पीएमओ के साथ कांटेक्ट में थे जिसमें हम लोग सब शेयर करते थे। आगे ट्रूडो भी अपने तरफ से बोल दिया है कि भाई हम लोग के तरफ से अभी भी एग्जैक्ट कोई पर्टिकुलर एविडेंस नहीं है जो जाके प्रूफ करे कि निज्जर के किलिंग के साथ India के कोई भी एजेंट या फिर गवर्नमेंट का कनेक्शन है। आगे जाके ये जो हवाबाजी किया जा रहा है ये सिर्फ एक ही रीज़न है इसमें, क्योंकि ट्रूडो चाहता है कि आगे जो इलेक्शन है उसमें वो अपने तरफ से अपना जो वोट बैंक है उसको और भी ज़्यादा इंक्रीज करे। जबकि अगर देखा जाए ट्रूडो और उनके जो ओपोनेंट है उन दोनों के बीच में राउंड अबाउट 20% का डिफरेंस है प्रेजेंटली जो कंडीशन है।
तो जो भी है ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है कनाडा के ऊपर, और आगे जाके ये India का कोई मेजर इशू भी नहीं है कनाडा के साथ। कनाडा अगर ये सब करता है आगे जाके रिलेशन खराब होगा तो कनाडा भुगतेगा, क्योंकि प्रेजेंटली अगर देखा जाए दोनों कंट्री का जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसमें अगर कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो जो इफेक्ट आएगा जिसका इकोनॉमिक कंडीशन सबसे ख़राब है उसके ऊपर, नो डाउट ये कनाडा ही होगा। तो इसके वजह से अगर देखा जाए प्रेजेंटली जो SCO का टारगेट है या फिर SCO का जो ओरिएंटेशन है या फिर SCO आगे जाके दुनिया को जैसे देखना चाहता है, India उसके साथ जो India का सोच है वो थोड़ा सा अलग है। India बहुत पहले ये सब सोच से आगे बढ़ चुका है, India अपने इकोनॉमी में भी ग्रो कर चुका है, और ये SCO जो है ये कम्प्लीटली चाइना ड्रिवन करता है। चाइना को पता है कि भाई हम लोग को SCO को कहाँ ले जाना है, जो बाकी सब कंट्रीज़ है वो लोग जी हुजूरी करता है कहाँ चाइना का। इस-, इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें SCO में ये जो टेररिस्ट है या फिर टेररिज्म है या फिर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, इसको लेके इतना ज़्यादा कुछ कोई भी कंट्री बोल नहीं रहा है, या फिर पाकिस्तान का जो स्टैंड है इसमें हम लोग को क्लियर नहीं मिल रहा है। तो जो भी है नो डाउट ये SCO को लेके India इतना इंटरेस्टेड नहीं है। आज के डेट में अगर देखा जाए India के पास बहुत सारे ऐसे अलग ग्रुप्स है जो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग देखें ब्रिक्स, नो डाउट ब्रिक्स जो है वो एक one of the most important group है कंपेयर टू SCO. हम लोग को पता है कि प्रेजेंटली ब्रिक्स का जो समिट है वो रशिया में होने वाला है। हम लोग का पीएम मोदी जी वहाँ जाने वाला है, दुनिया के बड़े लीडर्स जैसे कि जिनपिंग, पुतिन, मोदी जी सब वहाँ मिलने वाले हैं, और नो डाउट इसमें बहुत सारा डिसीजंस भी लिया जाएगा, साथ साथ बहुत सारा एग्रीमेंट भी किया जाएगा। जो मेजर डिफरेंस है SCO और ब्रिक्स के बीच में वो है ब्रिक्स एक कम्प्लीटली इन्वेस्टमेंट ओरिएंटेड ग्रुप है, और ब्रिक्स हमेशा चाहता है कि आगे कैसे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, कौन सा कंट्री में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, कौन सा कंट्री का इन्वेस्टमेंट कहाँ करने से क्या अच्छा हुआ, ये सब लेके बात होता है जो SCO में नहीं होता है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें ब्रिक्स का करेंसी को लेके बहुत पहले से ही बात चल रहा है, जो कि यूएस को नो डाउट पसंद नहीं है, और हो सकता है कि इस बार ये जो स्टेप है मतलब ब्रिक्स का करेंसी को लेके जो नेक्स्ट स्टेप है ये हम लोग को देखने को मिले ब्रिक्स में जब होगा तब। ये सब के अलावा भी अगर हम लोग देखें ब्रिक्स आज के डेट में वन ऑफ द इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि जी सेवन भी होने वाला है 2025 में कनाडा में। तो नो डाउट चाइना, रशिया या फिर ब्रिक्स के जो मेंबर्स है ये लोग हमेशा अपने तरफ से कोशिश करेगा कि ब्रिक्स को ज़्यादा सक्सेसफुल करने के लिए, क्योंकि जी सेवन वर्सेस ब्रिक्स ये हम लोग को बहुत पहले से ही सुनने को मिल रहा है। On the other side US चाहेगा कि भाई ब्रिक्स इतना सक्सेसफुल ना हो, क्योंकि ब्रिक्स अगर सक्सेसफुल हो जाता है तो ऑब्वियसली यूएस के ऊपर बहुत सारा प्रेशर आएगा कि जी सेवन को लेके। और जैसे हम लोगों को पता है कि इस बार जो जी सेवन है ये आपका होस्ट करेगा कनाडा, तो नो डाउट कनाडा और India का रिलेशन जो है मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो हो सकता है कि आगे जाके India अपने तरफ से ये जो इनविटेशन आएगा जी सेवन के लिए उसको स्किप कर दे, या फिर कनाडा India को कोई इनविटेशन ना भेजे। इन दोनों कंडीशन में ही एग्जैक्टली जो लॉस है वो है आपका यूएस का, क्योंकि अगर India के जैसे इकोनॉमी जी सेवन में नहीं जाता है तो हर कोई क्वेश्चन करेगा कि भाई आप लोग जी सेवन कर रहे हो, हर साल आप India को इनविटेशन भेजते हो, इस बार India क्यों नहीं है जी सेवन में? कनाडा ने क्यों इन्विटेशन नहीं भेजा है? कनाडा इतना मतलब जो डिसीजन लिया है इसके पीछे एग्जैक्टली रीज़न क्या है? ऑन the other side अगर देखा जाए यूएस कभी भी नहीं चाहेगा, क्योंकि यूएस को पता है कि अगर India का ऐसे कुछ India को ट्रीट किया जाता है तो आगे जाके India ऑब्वियसली ब्रिक्स में ज़्यादा अपना जो ध्यान है वो देगा। On the other side India जो है, India और यूएस का जो रिलेशन अभी इतना अच्छा चल रहा है उसको कभी भी यूएस नहीं चाहेगा कि ख़राब करने के लिए। इसके अलावा भी अगर देखा जाए, अगर India नहीं जाता तब भी सेम क्वेश्चन अराइज होगा कि भाई आप लोग इन्विटेशन भेज रहे हो मगर India क्यों ब्रिक्स को सीरियसली ले रहे हैं, on the other side G seven को सीरियसली नहीं ले रहा है। ज़रूर इसके पीछे कनाडा का जो पास्ट में ट्रूडो ने किया है ये सब ही है। ट्रूडो ने अपने तरफ से जो फॉल्स एलिगेशन लगाया है, जो वो प्रूफ नहीं कर पाए, जिसका उसके पास कोई वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है। ऑन the other side वो हर बार दुनिया के सामने बोलता रहा कि भाई India ये है वो है, खालिस्तान को सपोर्ट किया, और वही खालिस्तान मूवमेंट जो है वो India को तोड़ने का बात कर रहे हैं। जब उनको पूछा जाता है तब वो बोलता है कि भाई हम लोग के पास डेमोक्रेसी है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये सब जो है ये ट्रूडो का क्या कह रहा है, तब ट्रूडो ने ऐसा क्यों किया? तो नो डाउट अगर जी सेवन में बाकी जो कंट्रीज है वो लोग अपनी तरफ से वॉइस रेस करेगा, इसलिए India को ऑब्वियसली जी सेवन में इन्विटेशन मिलेगा या फिर India को जाना पड़ेगा अगर India चाहता है तब। तो अगर ये दोनों ग्रुप मतलब जी सेवन के साथ या फिर ब्रिक्स के साथ आप SCO को कंपेयर करें और एक कंट्री जो SCO को सिर्फ एक ही बार होस्ट कर रहे हैं उसको अगर आप कंपेयर करें तो आपको क्या <laughs> लगता है कि India जल रहा है? तो ये जो प्रेस में रिलीज हो रहा था कि भाई India पाकिस्तान का तरक्की नहीं देख सकता है, भाई अगर एक बार आप समिट ऑर्गेनाइज कर लिए हो तो बहुत ही अच्छी बात है, मगर इसको आप अगर बोलते हो तो तरक्की, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई एक बार कुएं से बाहर निकलिए, देखिए बाहर दुनिया कहाँ पहुंच गए है, बाकी आपके पड़ोसी कहाँ पहुंच गए और दुनिया कैसे चल रहा है। तो जो भी है एग्जैक्टली क्या होता है कि बहुत सारा जो मीडिया हाउसेज है उनके जो ओनर्स है वो डिफरेंट कंट्री के तरफ से उन लोगों को फंडिंग किया जाता है, जिसके वजह से वो जो मीडिया हाउसेज है वो अपने तरफ से कुछ भी लिख देते हैं, मगर वो लोग सोचते नहीं है कि एग्जैक्टली जो स्टेटमेंट है या फिर एग्जैक्टली जो फैक्ट है उससे वो जो स्टेटमेंट है उन लोग जो लिख रहे हैं उसमें कितना दूर है या फिर कितना परसेंट हाइड किया हुआ है कि कितना परसेंट को अलग तरीका से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। बाकी जो कंट्री के सिटीजन है वो लोग अपना जो मीडिया हाउस है जो रिप्रेजेंट करते हैं बस वही डेटा कंज्यूम कर लेते हैं। तो जो भी हो, अगर आपको इस बारे में कुछ भी बोलना है, आपको क्या लगता है एग्जैक्टली जो ये सब हुआ अभी हम लोग को जो SCO को देखने को मिला, इसमें आपका एग्जैक्टली क्या स्टैंड है, आपको क्या लगता है कि आगे जाके India का क्या होगा या फिर रिलेशन पाकिस्तान और India का रिलेशन में कुछ असर करेगा या नहीं, आगे जाके क्या पाकिस्तान इतना तरक्की कर लेगा कि दुनिया में टॉप फाइव इकोनॉमी में भी पाकिस्तान घुस जाएगा इस SCO Summit के बाद? तो आपका एग्जैक्टली क्या राय है प्लीज़ कमेंट कीजिए। इसके अलावा भी अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखने में आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर subscribe कीजिए। बहुत सारे टॉपिक्स में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन the other side हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है।
तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ऑब्वियसली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जब सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल बटन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपको बस तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।